Hey guys, mutual fund series की एपिसोड नंबर सिक्स में आपका स्वागत है। इस पर्टिकुलर एपिसोड में हम बात करेंगे बच्चे की मैरिज या फिर हायर एजुकेशन के लिए पैसा कैसे जोड़े। वो अमाउंट हो सकते हैं 2 करोड़ रुपीस हो, 1 करोड़ या 50 लैक्स, लेकिन कैसे आप Financial Plaining करते हुए उस अमाउंट को आप अचीव कर सकते हो, जानेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम टॉपिक समझ लेते हैं। पहला टॉपिक ये है कि 20 साल बाद, टाइम पीरियड मैंने यहाँ पे मेंशन किया, 20 साल बाद बच्चे की मैरिज या एजुकेशन के लिए कितना अमाउंट लगेगा। एक एक्सेल शीट में सिंपल फॉर्मूला के थ्रू हम फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कि कितना अमाउंट लगेगा। एंड नेक्स्ट टॉपिक में उस अप्रॉक्स अमाउंट को प्राप्त करने के लिए, अचीव करने के लिए अभी कितना इन्वेस्ट करें, वन टाइम लमसम, यानी एक अमाउंट इन्वेस्टमेंट कर दिया, 20 साल बाद हम देखेंगे उस अमाउंट अचीव कर पाते हैं कि नहीं, राइट। तो ये हो गया सेकंड पॉइंट। नेक्स्ट यानी थर्ड जो पॉइंट है वहां पे हम देखेंगे उस अप्रॉक्स अमाउंट को अचीव करने के लिए पर मंथ कितना इन्वेस्ट करें। एक सर्टेन अमाउंट हम पर मंथ इन्वेस्ट करके जाएंगे 20 साल तक उस अप्रॉक्स अमाउंट को अचीव करने के लिए। एंड फाइनल या फोर्थ जो पॉइंट है वो है कि कहां पे और कैसे इन्वेस्ट करें। तो ये सारे टॉपिक्स कवर्ड होंगे। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए इंस्टेंट नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए। तो आइए सबसे पहला टॉपिक को समझते हैं। पहला जो टॉपिक है, 20 साल बाद बच्चे की Marriage/Education के लिए कितना अमाउंट लगेगा। देखिए ये हम डिफाइन कर सकते हैं कि अभी कितना लग रहा है, ये अलग-अलग हो सकता है, इंडिविजुअल अलग-अलग हो सकते हैं। किसी का मैरिज के लिए 1 करोड़ रुपीस भी कम है, किसी का तो 5 लाख में कंप्लीट हो रहा है, राइट। तो ये चीजें अलग-अलग हो सकते हैं। आपका जो भी हो वो अपने हिसाब से फिगर आउट कर सकते हैं। तो चलिए मैं अभी यहाँ पे एक्सेल शीट में चलता हूं। एज्यूम कर लीजिए कि अभी 25 लाख रुपीस लग रहा है एजुकेशन के लिए। हायर एजुकेशन मान लीजिए एमबीए मान लीजिए, राइट। एमबीए के लिए इंडिया में मान लीजिए 40 लाख, 50 लाख या 20 लाख, 15 लाख, 25। मैं यहाँ पे 25 लाख का एक एग्जाम्पल लिया हूं कि अभी 25 लाख लग रहा है हायर एजुकेशन एमबीए को कोर्स को कंप्लीट करने के लिए। और अगर यहाँ पे मैरिज की बात करें तो 50 लाख का मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल ली, ओके। हो सकता है किसी का 10 लाख में कंप्लीट हो रहा है, किसी का 2 करोड़ रुपीस लग रहा है, ठीक है। तो 20 साल बाद कितना लगेगा उस अप्रॉक्स अमाउंट को हम यहाँ पे फिगर आउट करेंगे। ये हमारा पहला टॉपिक था। आपका बच्चा है उनके लिए प्लानिंग करना भी जरूरत है कि 20 साल बाद वो क्या करेगा, कोई बिजनेस सेट करेगा या हायर एजुकेशन करेगा, उनके लिए तो पैसे की जरूरत है। तो वो पहले वो अमाउंट को हमको डिसाइड करना है। कैसे डिसाइड करेंगे? अभी जैसे देखिए एमबीए करने के लिए 25,000 लग रहा है, ओके, लेकिन ये हर साल इंक्रीज होता है क्योंकि इन्फ्लेशन के कारण कि अभी 25,000 लग रहा है, हो सकता है 2 साल बाद ये 25 नहीं, ये 28 लाख लग रहा है या 30 लाख लग रहा है। क्यों? क्योंकि इन्फ्लेशन के कारण, राइट। तो हमको पता होना चाहिए 20 साल के बाद ये अमाउंट इन्फ्लेशन के दौरान कितना अमाउंट बन जाएगा, वो कॉस्ट को हमको जानना बहुत जरूरी है Financial Plaining के लिए। तो यहाँ पे हम 6% इन्फ्लेशन को मानते हुए, मान लीजिए 6% रेट पे ये प्राइस इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, हमारे इंडिया में इससे ज्यादा नहीं हो रहा है, तो सिक्स परसेंट हाईएस्ट मैं मान के चल रहा हूं। सिक्स परसेंट इन्फ्लेशन रेट को एज्यूम करते हुए हम ये डिफाइन करेंगे कि बीस साल बाद कितना अमाउंट लगेगा, ठीक है। तो फ्यूचर वैल्यू हम यहाँ पे एक्सेल का फॉर्मूला लगाएंगे, यहाँ पे सिक्स परसेंट एंड बीस साल बाद, ओके, पीएमटी यानी पर मंथ हम कुछ नहीं दे रहे हैं। अभी प्रेजेंट वैल्यू को हम माइनस में लगाएंगे, present value right this and type one यानी beginning of the period, bracket close. तो अभी अगर 25 लाख लग रहा है तो 20 साल बाद कितना लग जाएगा, तो ये अमाउंट लग जाएगा eighty lakh seventeen thousand rupees. अगर मैं यहाँ पे 25 की जगह 20 लाख कर दूं एंड then ये अमाउंट हो जाएगा देखिए sixty four lakh fourteen thousand two hundred seventy. तो चलिए मैं इसको 25 ही रहने देता हूँ। तो इस तरह आप फिगर आउट कर सकते हो सिक्स परसेंट इन्फ्लेशन को मानते हुए कि बीस साल बाद, दस साल बाद इसका कॉस्ट कितना हो जाएगा, इस फॉर्मूला को इस्तेमाल करके, राइट। अभी हम इनका भी कर लेते हैं। यहाँ पे अभी मैरिज के लिए मान लीजिए फिफ्टी लाख लग रहे हैं तो बीस साल बाद कितना लग जाएगा, सिंपल एफ भी लगाइए future value and then formula यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। आप सिंपल यहाँ पे रेट लगा दीजिए एंड then NPR मतलब कितने साल, बीस साल, एंड, uh, पीएमटी हम कुछ नहीं दे रहे, पर मंथ कुछ इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, एंड, uh, यहाँ पे पीवी यानी इनिशियल वैल्यू, ठीक है, प्रेजेंट वैल्यू मैं जो इन्वेस्ट कर रहा हूँ यहाँ पे इतना मान के चल रहा है, एंड टाइप वन यानी beginning of the period and bracket close करके एंटर दबा दीजिए, तो वन करोड़ सिक्सटी लाख रुपीस लग जाएगा बीस साल बाद, जिनका अभी fifty lakh rupees marriage expense हो रहा है, राइट। तो इस तरह आप फिगर आउट कर सकते हो कि बीस साल बाद ये अमाउंट कितना लग जाएगा, अप्रोक्स एक फिगर आपको मिल जाएगा। तो अभी हम सेकेंड स्टेप की ओर आगे बढ़ेंगे। ये तो पहला पॉइंट हो गया कि हम कैसे फिगर आउट कर सकते हैं बीस साल बाद एक खर्चा कितना हो जाएगा। अभी हम देखेंगे इस एक्सपेंस को अचीव करने के लिए कितना इन्वेस्ट करें, वो भी one time lump sum investment करेंगे। अभी मान लीजिए आपका बच्चा हुआ है, उनका ये जस्ट, uh, वन ईयर है, आप चाहते हैं जब वो ट्वेंटी वन हो जाए तो एमबीए करे, तो उनके लिए आपने देखा, कैलकुलेट किया, हिसाब लगाया, अभी ट्वेंटी फाइव लाख रुपीस लग रहा है, लेकिन मेरा बच्चा जब आफ्टर ट्वेंटी इयर्स एमबीए करेगा तो एट्टी लैक्स रुपीस लग जाएगा। तो एट्टी लैक्स को प्राप्त करने के लिए ट्वेंटी इयर्स में अभी कितना इन्वेस्ट करे, ठीक है, वो हम फिगर आउट करें। अभी एक सर्टेन अमाउंट एक ही टाइम में आप इन्वेस्ट कर देंगे बीस साल के लिए, ताकि आप इस अमाउंट को अचीव कर। तो उनके लिए आपको क्या करना होगा, is equal to and PV दबाना है। पीवी यानी present value and then bracket दे दीजिए एंड यहाँ पे रेट रेट पूछ रहा है। अगर हम एग्जाम्पल ले, कोई फ्यूचर सर्टेनिटी तो नहीं है, हम जस्ट फोकसिंग कर सकते हैं पास्ट डेटा को देखते हुए। पास्ट अगर निफ्टी की अगर परफॉर्मेंस देखे तो 16 17 परसेंटेज की रिटर्न दे रहा है, राइट। लेकिन यहाँ पे हम कंजर्वेटिव वे से कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे, लाइक 12 परसेंट या 15 परसेंट हम मान के कैलकुलेट करेंगे, राइट। और ऑब्वियसली जब हम 20 साल टाइम पीरियड के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो हमारा मनी इक्विटी में इन्वेस्ट होना चाहिए, ठीक है, या 80 परसेंट नाइन्टी परसेंट मनी इन्वेस्ट होना चाहिए इक्विटी में, राइट। मेरे हिसाब से मुझे जो लगता है। तो हम यहाँ पे रिटर्न जो मान के चलेंगे 12 और 15 परसेंट दोनों में हम करके देखेंगे। अगर पहले 12 परसेंट करके अगर हम चले, let's calculate present value, bracket लगाया एंड 12 परसेंट रेट हमने मान के चला, ओके। अब आते हैं एनपीआर। एनपीआर मतलब कितना साल, 20 years and PMT per month अभी भी कुछ नहीं दे रहे हैं, एंड फ्यूचर वैल्यू कितना हम अचीव करना चाहते हैं, इस अमाउंट को हम प्राप्त करना चाहते हैं, ठीक है, 80 लाख बच्चे की एमबीए के लिए, okay. And then beginning of the period यानी one and bracket close and लगाए एंटर। कितना amount, eight lakh thirty one thousand one hundred eighty three rupees आपको करना होगा इन्वेस्टमेंट, और उस इन्वेस्टमेंट के ऊपर अगर आपको 12 परसेंट रिटर्न मिल जाए तब जाके आप इस अमाउंट को अचीव कर पाएंगे, ठीक है, ताकि आपकी बच्चा एमबीए कोर्स को कंप्लीट कर पाए, ठीक है। तो इस तरह आप फिगर आउट कर सकते हो। यहाँ पे हमने 12 परसेंट मान के चला, वेरी कंजर्वेटिव। निफ्टी इंडेक्स की बात कर रहे हैं, वो मोर देन 15 परसेंट रिटर्न्स दे रखा है लास्ट 25 इयर्स में। तो यहाँ पे हम और एक कैलकुलेट करेंगे 15 परसेंट के दौरान। अगर आपके इन्वेस्टमेंट के ऊपर 15 परसेंट रिटर्न मिल जाए, कितना अमाउंट इन्वेस्ट करके इस पर्टिकुलर वैल्यू को हम अचीव कर सकते हैं, चलो वो भी जान लेते हैं। पीवी रेट हम 15 परसेंट ले रहे हैं and then NPF base type one, ये देखिए कितना कम हो गया, बिल्कुल हाफ हो गया। दो थ्री परसेंट रिटर्न ज्यादा हो गया तो उनके लिए देखिए कैपिटल कितना हो गया, five lakh, four lakh eighty nine thousand eight hundred ninety two invest करके आप इस अमाउंट को अचीव कर सकते हो अगर आपके इन्वेस्टमेंट के ऊपर 15 परसेंट रिटर्न्स मिल जाए। जैसे कि लार्ज कैप स्टॉक है जहां पर रिस्क कंपैरेटिवली कम है स्मॉल कैप के अनुसार, मार्केट में बहुत सारे लार्ज कैप स्टॉक है जो 15 परसेंट, 17, 18 परसेंट रिटर्न्स दे रखा है लास्ट टेन ट्वेल्व ईयर्स में, राइट। तो अभी अगर यहाँ पे एक कैलकुलेट करें लैमसम कैलकुलेटर, ठीक है, तो चलिए फिनोलॉजी आ रहा है। तो इन्वेस्टमेंट अमाउंट अगर जो भी एग्जाम्पल हम कर रहे हैं वो अगर सही है कि नहीं वो हम फिगर आउट करने की कोशिश करें। Investment amount and returns 15% and tenure 20 years, plan my value. तो ऑब्वियसली हमारा देखिए कॉर्पस ठीक है ना, कैलकुलेशंस, तो यहाँ पे वही चीजें निकल के आ रहा है। तो ये तो हो गया हायर एजुकेशन के लिए। अब हम यहाँ पे मैरिज का भी देख लेते हैं। वन करोड़ सिक्सटी लाख रुपीस प्राप्त करने के लिए अभी वन टाइम कितना इन्वेस्टमेंट करें और इन्वेस्टमेंट अमाउंट के ऊपर 12% रिटर्न्स मान के चल रहा है। ओके, फ्यूचर वैल्यू यहाँ पे ले लेंगे and type one, sixteen lakh sixty two thousand rupees यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। आप यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं, अगर हमको 15% के अनुसार मिल जाए तो nine lakh seventy nine thousand seven hundred eighty four rupees लग जाएगा, राइट। तो ये सेकेंड जो टॉपिक है वो हमने देखा कि वन टाइम यानी लैम्प सम कितना अमाउंट इन्वेस्टमेंट करे और इन्वेस्टमेंट के ऊपर इस तरह की रिटर्न अगर मिल जाए तो हम इस वैल्यू को हमारे बच्चे की मैरिज या एजुकेशन के लिए हम इकट्ठा कर पाएँगे। अब आते हैं थर्ड पॉइंट जो है कि इस फ्यूचर अमाउंट को प्राप्त करने के लिए पर मंथ कितना अमाउंट इन्वेस्ट करें। वो अमाउंट सर्टेन होना चाहिए, एक निश्चित अमाउंट होना चाहिए जो हम पर मंथ इन्वेस्टमेंट करेंगे। यहाँ पे भी हम दो रिटर्न्स मान के चलेंगे, 12% इन्वेस्टमेंट के ऊपर एंड 15%, ठीक है, ज्यादा नहीं ले रहे हैं तो 12 एंड 15 ले रहे हैं जो अचीव हो रहा है मार्केट में, राइट। तो यहाँ पे हम सिंपल क्या करेंगे, पर मंथ का अमाउंट हम फिगर आउट करने की कोशिश करेंगे कि पर मंथ कितना अमाउंट इन्वेस्ट करें ताकि ये अमाउंट हो जाए। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला लगाना है is equal to P M T bracket open rate 12%, लेकिन यहाँ पे हम पर मंथ की बात कर रहे हैं तो डिवाइडेड बाय 12 कर दीजिए। इसके बाद एनपीआर, एनपीआर क्या है, 20 साल, तो 20 साल यानी यहाँ पे मैंने 20 लगाया एंड फिर मल्टीप्लाई 12 पर मंथ के बारे में बात कर रहे हैं तो इसलिए ये चीजें आपको करना होगा। थोड़ा यहाँ पे एरर है लेकिन ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, आपको फिगर मिल जाएगा। ओके, और 20 मल्टीप्लाई 12 एंड पीवी यानी अभी आप कितना अमाउंट दे रहे हो, अभी आप कुछ भी अमाउंट इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे, पर मंथ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, इनिशियल वैल्यू कुछ नहीं है, फ्यूचर वैल्यू कितना प्राप्त करना चाहते हैं, इस अमाउंट को मैं प्राप्त करना चाहता हूं beginning of the period and हम मारेंगे तो, तो अगर हम एट थाउजेंड रुपीज इन्वेस्ट करें पर मंथ, 20 साल बाद जाके इस अमाउंट को अचीव कर पाएँगे अगर इस इन्वेस्टमेंट के ऊपर 12% रिटर्न मिल जाए। अब देख लेते हैं कि 15% रिटर्न अगर मिल जाए तो कितना अमाउंट इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा पर मंथ। तो उनके लिए भी हम क्या करेंगे, तो 5288 रुपीस पर मंथ इन्वेस्ट करके 20 साल में यहाँ पे इस अमाउंट को इकट्ठा किया जा सकता है अगर इन्वेस्टमेंट के ऊपर 15% रिटर्न मिल जाए। तो यहाँ पे हम SIP calculator calculate भी कर लेते हैं कि हमारा जो भी कैलकुलेशन है सही चल रहा है कि नहीं। तो गूगल में जाके SIP calculator, यहाँ पे एक कैलकुलेटर ओपन हो गया। इन्वेस्टमेंट पीरियड 20 साल, एक्सपेक्टेड रिटर्न 15, इन्फ्लेशन नो, यहाँ पे आप करते हैं कैलकुलेट। तो देखिए एट्टी लैक्स एक्सपेक्टेड अमाउंट आ रहा है कि नहीं। तो हमारा जो भी कैलकुलेशन है बिल्कुल सही चल रहा है। तो अब हम फिर यहाँ पे मैरिज के लिए जो अमाउंट हमने देखा उस अमाउंट को भी प्राप्त करने के लिए पर मंथ कितना जरूरी है वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर भी पीएमटी का फॉर्मूला लगा के फिगर आउट कर लेते हैं। ट्वेल्व परसेंट में sixteen thousand rupees per month investment करना पड़ेगा, SIP करना पड़ेगा। ट्वेल्व परसेंट रिटर्न अगर मिल जाए तब तो जाके ये प्राप्त होंगे। फिफ्टीन परसेंट का भी जो है एक बार कैलकुलेट कर लेते हैं। Ten thousand five hundred seven rupees. So ten thousand five hundred seventy seven rupees अगर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया जाए, लेट्स कैलकुलेट, बीस साल में फिफ्टीन परसेंट रिटर्न, तो यहाँ पे 1.6 करोड़ आप यहाँ पे देख सकते हैं सिंपल SIP कैलकुलेटर के थ्रू। तो इस तरह आप Financial Planning कर सकते हो। जो भी अमाउंट आपको जरूरत है फ्यूचर में, ठीक है, तो आप अभी देखिए कि, कि वो अमाउंट कितना लग रहा है। वहां पे आप सिक्स परसेंट इन्फ्लेशन लगा के पर ईयर आप कैलकुलेट कर लीजिए, जैसे मैंने यहाँ पे किया कि अमाउंट कितना लगेगा। जैसे ही आपका अमाउंट आ जाते हैं तो उसके बाद आपको देखना है कि आपको वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना है या SIP करना है। अगर आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको डाइवर्सिफाई तरीके से करना पड़ेगा। दैट्स मीन आपको सबसे पहले ये देखना है कि कितने सालों के लिए आप कर रहे हो। मेरे हिसाब से अगर फाइव ईयर्स से ज्यादा है तो आप इक्विटी में मोर देन सेवेंटी परसेंट इन्वेस्टमेंट करना चाहिए एंड रेस्ट जो ट्वेंटी फाइव अमाउंट है उनका आप डेट फंड या फिर एसजीबी में गोल्ड में इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। तो ये हो गया लमसम इन्वेस्टमेंट। जैसे कि मैंने यहाँ पे आ, कैसे एक अप्रोक्स अमाउंट आप फिगर आउट कर सकते हो, यहाँ पे आप देख लीजिए, ठीक है। और अगर आपको SIP के माध्यम से उस अमाउंट को प्राप्त करना है तो इस तरह आप कैलकुलेट करके अमाउंट को पता कर सकते हो कि SIP कितना करना चाहिए। अब हम बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, that is कहां पे करें और कैसे करें। देखिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं Angel One या जीरोधा का डीमैट अकाउंट ओपनिंग लिंक दे रखा हूं, वहां पे क्लिक कीजिए, अकाउंट ओपन कर लीजिए, ठीक है। जैसे कि Angel One की अगर बात करें, यहाँ पे आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आइए, ये देखिए लिंक, क्लिक करेंगे एंड ये ओपन हो जाएगा। जैसे आपका अकाउंट ओपन हो गया, आप Direct Mutual Fund में पांच मिनट के अंदर Mutual Fund में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, उसके बाद स्टॉक्स में भी इन्वेस्टमेंट तो कर ही सकते हो, एंड then SGB, ये देखिए एसजीबी में भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो एक ही प्लेटफॉर्म में अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो पहले आप अकाउंट ओपन कर लीजिए एंड उसके बाद कहीं पर भी आप अटक रहे हो, कुछ भी कंफ्यूजन है तो इस नंबर पे आप हमको व्हाट्सएप कर सकते हो, फोन पर भी बात कर सकते हो। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो सिंपल आप इंडेक्स फंड में भी SIP स्टार्ट कर दीजिए, ताकि आप 20 साल में, एक बहुत बड़ा पीरियड है, 20 साल में ये आप अचीव कर पाए, ठीक है। तो यहाँ पे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मैं अलग-अलग एमसी की mutual fund scheme link provide करके रखा हूं। अगर आप उस लिंक के थ्रू जाके इन्वेस्टमेंट करते हो तो लाइफ टाइम सपोर्ट आपको मिल जाएगा, ठीक है। इस नंबर पे आप फोन कर सकते हो या मैसेज कर सकते हो, लाइफ टाइम सपोर्ट आपको मिल जाएगा। एंड इसके रिगार्डिंग कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप हमको रीच आउट कर सकते हो। I hope आपको वीडियो पसंद आए होंगे एंड Mutual Fund के बारे में और भी बहुत सारे वीडियोस आने वाला है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें। और कुछ भी कोई रीजन है feel free to ask on comment section. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।